Hello everyone, welcome to our channel iPaper Classes. Education is the key to success in life. And today we are going to discuss about ICAR Technician T1 post syllabus social science practice set. ठीक है दोस्तों, धुआंधार सीरीज में आप सभी का स्वागत है। जल्दी से जल्दी सभी सारे स्टूडेंट्स जुड़ जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। ठीक है क्या दोस्तों, सारे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए क्लास को। आपका फिर से एक धुआंधार सीरीज में स्वागत है दोस्तों। जैसे कि आप सभी को पता ही है, ट्वेल्व पी एम पर हमारी रेगुलर धुआंधार सीरीज चलती है, क्वेश्चन प्रैक्टिस की जाती है। कल हमने मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन उठाए थे दोस्तों। ठीक है, आज फिर से आपका उसी सीरीज में स्वागत है दोस्तों। हम मॉडर्न हिस्ट्री को तीन चार प्रैक्टिस सेट में कंप्लीट कर लेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। सारा ही डिटेल्ड में चल रहा है, आप सभी को पता ही है कि फैक्ट वाइज क्वेश्चन रिलेट कर करके कराए जा रहे हैं। ठीक है, कल काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा था, तो आज भी ऐसे ही बनाए रखना दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाइए। तो good afternoon to all of you students, सभी ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाइए। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून सभी को, नमस्ते, सत श्री अकाल, जय भीम। ठीक है, सभी को जय भीम भाइयों, जितने भी स्टूडेंट्स हैं ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाइए भाई, और सारे सेशन को शेयर कर दीजिए अपने स्टूडेंट्स में, ग्रुप में, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, जहाँ भी आपकी संख्या अच्छी हो दोस्तों की। ठीक है, कि यहाँ पर आपकी ICAR technician T one post की तैयारी कराई जा रही है ज़ोरों शोरों से, तो जुड़ जाइए चैनल को। तो दोस्तों ट्वेंटी के बहुत ही नज़दीक हैं। क्या मैंने कल कहा था कि करा देना, ट्वेंटी के बहुत ही नज़दीक हैं, सौ पचास रह रहे हैं बस। तो उम्मीद करते हैं आप इसी सीरीज़ में कंप्लीट करा देंगे। जल्दी से जल्दी सभी सब्सक्राइब कर लीजिए भाई, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे। आप सभी को पता है दोस्तों बारह बजे तक सीरीज चलती है और हमारी सेवन पी एम पर भी धुआंधार सीरीज चलती है जर्नल साइंस की। और दोस्तों जल्दी ही हम जीके की ढिंडोरा सीरीज लेने लेकर आने वाले हैं। ठीक है, क्या जीके की हो या हमारी करंट स्पेशल हो, ढिंडोरा सीरीज आएगी और गर्दा उड़ा दिया जाएगा दोस्तों, धमाकेदार सीरीज आएगी। ठीक है, मतलब एकदम अच्छे तरीके से कराया जाएगा आपको। करंट अफेयर्स में कोई दिक्कत नहीं आने दूंगा दोस्तों, टेंशन मत लो। सौ सौ क्वेश्चन की भी सीरीज कराई जाएगी, सभी चीज़ तैयार की जा रही है, पाँच पाँच सौ क्वेश्चन की सीरीज भी तैयार की जा रही है, तो टेंशन ना ले बिल्कुल भी, बस अपनी तैयारी पर फोकस कीजिए और चैनल से जुड़े रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को जोड़ने की कोशिश कीजिए दोस्तों। ट्वेंटी के हो चुके हैं, जल्दी हो जाएंगे, शाम तक हो जाएंगे, इतना ज़्यादा नहीं बचा है। तो ट्वेंटी के हुए हैं दोस्तों, नेक्स्ट टारगेट भी रखते हैं, फिर रखेंगे, जोड़ते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा बस। ठीक है, क्योंकि छोटे क्रिएटर को कभी मौका नहीं मिलता राइज करने का। तो दोस्तों आप सभी ने सपोर्ट किया है तो बहुत ही अच्छी बात है, धन्यवाद सभी को। चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और iPaper Classes के परमानेंट मेंबर बन जाइए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है, वहाँ पर आपका शेड्यूल डेली रेगुलर भेजा जाता है, तो शेड्यूल भी सभी को पता होना ज़रूरी है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, iPaper Classes के नाम से चैनल ही है। ठीक है, हर जगह iPaper Classes से ही मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, सभी जवाब दीजिए जल्दी से जल्दी, मैं रफ कर लेता हूँ, तब तक आप पहला क्वेश्चन का जवाब दीजिए सभी मुझे ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, ठीक है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे, बट थोड़ा रिलेट करके घुमा के पूछे जाएंगे। Who was the president of Swaraj Dal? Swaraj Dal के अध्यक्ष हेड कौन है दोस्तों? इनकी स्थापना किसने की थी? सभी को पता है दोस्तों, क्या हमारे मोतीलाल नेहरू जी ने स्थापना की थी। ठीक है, और इनके साथ सहयोग किसने किया था दोस्तों? चितरंजन दास जी ने।
भाई स्वराज पार्टी की स्थापना किन किन ने की थी दोस्तों? इन दोनों ने मिलकर की थी, बट इन्होंने सहयोग किया था चितरंजन दास जी ने और मोतीलाल नेहरू इनके अध्यक्ष थे, ठीक है, याद रख लेना दोस्तों। अच्छा, 1923 में स्थापना हुई थी, ठीक है। कब दोस्तों? 1923 में। थोड़ा सेशन हमने स्पीड से करेंगे दोस्तों, आज थोड़ा काम भी है हमें, इसलिए बाहर भी जाना है, तो हमने हमने अपना नुकसान तो करा ही नहीं है, बट आपका तो होने ही नहीं देंगे, ठीक है। तो थोड़ा स्पीड से करते हैं दोस्तों, सभी ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ रहिए और जवाब देते रहिए। तो 1923 में दोस्तों मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास जी ने 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। तो मेन जो थे वो मोतीलाल नेहरू जी थे, सभी को पता है ना, ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों। और जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू के बारे में लिख लेना दोस्तों, इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, ठीक है, जिसमें आपका पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। लाहौर अधिवेशन, क्या दोस्तों, पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी इसी अधिवेशन में। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हो जाता है दोस्तों, पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में की गई थी? लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। किसने किया था दोस्तों? जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था। बहुत ही अच्छे तरीके से अपनी कॉपी में लिख लेना। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जवाब देने की कोशिश कीजिएगा सभी। क्या है स्टूडेंट्स, किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया? जल्दी से जल्दी बताना सभी, ठीक है। किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया, सभी बताना है, ठीक है। On which date was declared complete independence day, बताइए सभी, ठीक है, जल्दी से जल्दी बताओ भाई, कब किया गया था दोस्तों? किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस, पूर्ण स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया था? इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को, बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को या एक मार्च उन्नीस सौ बत्तीस को? सभी बताइए जल्दी से जल्दी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर है, option number D is the right answer of this question. एक मार्च उन्नीस सौ बत्तीस को किया गया था, ठीक है, एक मार्च उन्नीस सौ बत्तीस को किया गया था दोस्तों पूर्ण स्वतंत्रता दिवस की घोषणा। समझ में आ गया दोस्तों क्या कहना चाह रहा हूँ? उन्नीस सौ तीस में दोस्तों क्या हुआ था आपका? उन्नीस सौ तीस में ही सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ था, ठीक है। कौन सा? सविनय अवज्ञा आंदोलन उसका आंदोलन स्टार्ट हुआ था। और उन्नीस सौ तीस में ही आपके क्या हुआ था दोस्तों? दांडी यात्रा भी उन्नीस सौ तीस में ही स्टार्ट हुई थी, दांडी यात्रा, ठीक है, उन्नीस सौ तीस में ही स्टार्ट हुई थी, सभी मेंशन कर लेना। और उन्नीस सौ उनतीस का तो बता ही था दोस्तों। एक चीज़ और बता दूं, उन्नीस सौ उनतीस में ही क्या दोस्तों बारदोली सत्याग्रह हुआ था। बारदोली सत्याग्रह बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, बारदोली सत्याग्रह याद नहीं रहता किसी को भी, ठीक है। तो बारदोली सत्याग्रह में दोस्तों क्या हुआ था? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि दी गई थी, सरदार की उपाधि बारदोली सत्याग्रह में दी गई थी। किसे दोस्तों? पटेल साहब को। समझ में आ गया दोस्तों किसको मिली थी? पटेल जी को मिली थी। क्वेश्चन नंबर डी इसका option number D right answer हो जाएगा दोस्तों इस, इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जब जल्दी से जल्दी जवाब दीजिए सभी, ठीक है। क्या है? आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? और सभी सेशन को लाइक कर दीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Who founded Arya Samaj, Arya Samaj के संस्थापक कौन है? बहुत अच्छे तरीके से कल भी मैंने बताया था आपको, ठीक है। क्या दोस्तों, बहुत अच्छे तरीके से कल भी मैंने बताया था, तो सभी ज़्यादा से ज़्यादा जवाब दीजिए।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों इसका, सभी बताओ भाई जल्दी से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इसका। <clears throat> तो आर्य समाज की स्थापना की थी दोस्तों हमारे किसने, दयानंद सरस्वती जी ने। ठीक है, option number D is the right answer of this question, Dayanand Saraswati ji ने आर्य समाज की स्थापना की थी दोस्तों। ठीक है, ये मेंशन कर लेना आप अच्छे से, ये दो तीन क्वेश्चन ही हैं जो आपके लीडिंग क्वेश्चन में पूछे जाते हैं और कंफ्यूजन हो जाता है। तो दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। ठीक है, दूसरा क्या है दोस्तों, विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, रामकृष्ण मिशन। ठीक है, कब की थी दोस्तों ये भी लिख लेना, अट्ठारह सौ सत्तानवे में की थी, कल भी लिखा था शायद मैंने, ये याद है मुझे। ठीक है, और दोस्तों आर्य समाज हो गया, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी ये आप मुझे कमेंट में बताएं। क्या दोस्तों ब्रह्म समाज की स्थापना, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे, तो ये आप मुझे कमेंट में बता दीजिए जल्दी से जल्दी। ठीक है, सभी ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे, तो चलो मैं ही बता देता हूँ दोस्तों, बताना ज़रूरी है क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे भी जिन्हें नहीं पता होगा, तो वो लिख लेना दोस्तों। क्या है, राजा राम मोहन राय, भाई राजा राम मोहन राय लिख लेना दोस्तों। ठीक है, और राजा राम मोहन राय ने ही दोस्तों क्या किया था, सती प्रथा में सहयोग किया था। सती प्रथा अंत हुआ था ना, ठीक है, सती प्रथा का अंत अंत हुआ था दोस्तों विलियम बेंटिंक के टाइम पे, तो उन्हीं में ही इन्होंने सपोर्ट भी किया था। ठीक है, इन्होंने दोस्तों राजा राम मोहन राय ने। आप ये बताइए दोस्तों मुझे सती प्रथा का अंत किस डेट को हुआ था, डेट बता दीजिए मुझे इसकी जल्दी से, मैंने बहुत अच्छे तरीके से कराया था, डेट बताना मुझे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं, जल्दी से जल्दी सभी जवाब दीजिए दोस्तों। क्या है, फॉरवर्ड ब्लॉक के संस्थापक कौन थे भाई, who was the founder of Forward Bloc की स्थापना किसने की थी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। ठीक है, सभी को पता होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस जी ने की थी। ठीक है, option number C is the right answer of this question, Subhash Chandra Bose. ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से याद कर लेना दोस्तों, समझ में आया दोस्तों क्या है। <clears throat> तो इसके बारे में दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर का आपका सी एकदम राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, एम एन रॉय के बारे में दोस्तों कुछ बताइए आप मुझे, यदि आपको पता है कुछ एम एन रॉय के बारे में तो मुझे एक दो क्वेश्चन इनके बारे में बताइए जल्दी। ठीक है, कमेंट में मैं आपका सभी के कमेंट पढ़ता हूँ, इफेक्टिव जिसकी कमेंट लगती है मैं उसका जवाब भी देने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। ठीक है, जिनकी कमेंट इफेक्टिव लगती है मैं उनका जवाब भी देने की कोशिश करता हूँ। समझ में आ गया दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, सीरीज को एंड करेंगे जल्दी ही। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस आंदोलन के दौरान दी गई थी? भाई मैंने अभी आपको बताया, तो अब तो आप इसे बता ही दीजिए, वल्लभ भाई पटेल जी को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी? During which peasant movement was Vallabh Bhai Patel given the title of Sardar? तो बारदोली सत्याग्रह। ठीक है, बारदोली सत्याग्रह बहुत ही इजी क्वेश्चन हो गया ये तो हमारा।
उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था ये, और मेंशन कर लेना बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। खेड़ा कब हुआ था दोस्तों? 1918 में हुआ था, ये भी याद कर लेना। और चंपारण 1917 में हुआ था, पहला सत्याग्रह भारत के अंदर, सबसे पहला सत्याग्रह, ठीक है। यदि विश्व की बात करें तो दोस्तों साउथ अफ्रीका में हुआ था पहला सत्याग्रह। यदि ऑल वर्ल्ड की बात की जाए तो, तो साउथ अफ्रीका में महात्मा गांधी जी द्वारा, ठीक है। और भारत की बात की जाए तो 1917 में चंपारण सत्याग्रह। दोस्तों चंपारण किससे संबंधित था? ये नील की खेती से संबंधित था। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, नील की खेती से संबंधित था भाई ये सत्याग्रह, नील की खेती से, ठीक है। आगे समझ में दोस्तों ये सारा कुछ आया समझ में? एक बार बताना मुझे। 1918 1917 समझ में आया दोस्तों? और महात्मा गांधी जी दोस्तों 1915 को साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, ठीक है। कब दोस्तों? ये आपका उस दिन प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, आई थिंक 9 जनवरी 1915, ठीक है, 9 जनवरी 1915। कंफर्म नहीं है दोस्तों, एक बार मुझे कमेंट में कंफर्म कर दीजिए कि 9 जनवरी को ही आपका प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, इसी दिन महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, प्रवासी भारतीय दिवस इसी दिन मनाया जाता है। समझ में आ गया दोस्तों? 9 जनवरी 1915, ठीक है। तो 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी जी भारत आए थे और आने के बाद ही उन्होंने 1917 में क्या किया था दोस्तों? नील की खेती से संबंधित चंपारण सत्याग्रह का मतलब वो किया था दोस्तों, इनकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। खेड़ा 1918 में हुआ था, 1919 में आपका जलियांवाला बाग हुआ था। सारी घटना एकदम सीक्वेंस वाइज याद रखना दोस्तों। 20 में आपका असहयोग आंदोलन हुआ था, 22 में चौरा चौरी घटना हुई थी, 23 में आपका स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी, ठीक है। 25 में आपका क्या हुआ था भाई, ये आप मुझे बताओ, 25 में आपका क्या हुआ था? काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी, ठीक है। 27 में आपका साइमन कमीशन तैयार हो गया था आने के लिए भारत। 28 में साइमन कमीशन भारत में आ चुका था 1928 में। और 1929 में आपका लाहौर अधिवेशन हुआ था दोस्तों। लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी और उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था दोस्तों लाहौर अधिवेशन। 1929 में ही आपका बारदोली सत्याग्रह हुआ था, सरदार की उपाधि दी गई थी इन्हें। 1930 में आपका दांडी यात्रा हुई थी और 1930 में ही सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था। कहो तो मुँह जबानी पूरी हिस्ट्री बता दूंगा मैं आपको, ठीक है। तो ऐसी कोई बात नहीं है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो जाते हैं, धीरे धीरे कवर करेंगे तो मज़ा आएगा। दोस्तों सरदार वल्लभ भाई के पटेल के बारे में लिख लेना, गुजरात में इनकी बहुत बड़ी प्रतिमा है, गुजरात में आपकी इनकी बहुत बड़ी प्रतिमा है, स्टैचू ऑफ यूनिटी। क्या स्टूडेंट? स्टैचू ऑफ यूनिटी, ठीक है दोस्तों। मैंने जब ये रामायण कथा गाई है ना आपके सामने, इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन फंस जाएंगे, ध्यान रखना दोस्तों, ठीक है। स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में दोस्तों लिख लेना, ये साधु बेट द्वीप पर है, साधु बेट द्वीप पर है दोस्तों। दो तीन क्वेश्चन ही बताऊंगा, कल भी मैंने बताया था, हालांकि 182 मीटर ऊंची है, कभी कभी 183 भी हो जाता है, कोई बात नहीं, ठीक है। 182 मीटर ऊंची है, राम सुतार इसके वास्तुकार थे, याद रखना दोस्तों। और नर्मदा नदी के किनारे है। इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे इसके, ठीक है। और दोस्तों एक क्वेश्चन हो रहा है, स्टैचू ऑफ पीस कहाँ स्थित है? S T A C H U, statue of peace कहाँ स्थित है भाई?
तो ये हो जाएगी दोस्तों आपका राजस्थान में, ठीक है भाई, पाली राजस्थान में स्थित है स्टैचू ऑफ पीस, ठीक है, समझ में आ गया दोस्तों। ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही अच्छे हैं दोस्तों, statue of unity, statue of peace, और विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा भी आपकी स्टैचू ऑफ यूनिटी ही है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव पर टाइम लग गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। आप जल्दी से जल्दी जवाब दीजिए दोस्तों। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। In which session of Congress was the क्या है दोस्तों resolution of non cooperation movement passed? बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा? A B C D. Question number six की बात हो रही है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, सितंबर 1920 में कलकत्ता का अधिवेशन हुआ था, उसमें बात हुई थी, ठीक है। सितंबर 1920 में कलकत्ता का अधिवेशन हुआ था दोस्तों, समझ में आया? बस आप मुझे एक क्वेश्चन और बता दीजिए, चलो इसका राइट आंसर तो होगा ऑप्शन नंबर ए कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी। यदि आप कांग्रेस अधिवेशन को बहुत अच्छे से पढ़े हैं ना, तो 1920 में जिस मतलब इसकी अध्यक्षता किसने की थी इस अधिवेशन की, कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी दोस्तों, ठीक है। और कलकत्ता अधिवेशन आपका दूसरा सेकंड जो था ना, सेकंड अधिवेशन भी कलकत्ता में ही हुआ था दोस्तों, सेकंड अधिवेशन ये भी आपका कलकत्ता से रिलेटेड था, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी दोस्तों? दादा भाई नौरोजी जी ने, ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने की थी। जो रिलेटेड होगा, जो मुझे याद होगा, जो मेरे दिमाग में आएगा, मैं सारा कुछ बता के चलूंगा, ठीक है। तो इसका मुझे आंसर चाहिए भैया आपसे, ये एक्सपेक्टेशन है मेरी आपसे, क्योंकि स्टूडेंट आप हमारे हो, सभी को पता होना ज़रूरी है। आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर है, बताइए मुझे जल्दी से कि भारत में खिलाफत आंदोलन कब और किस देश के शासक के समर्थन में शुरू हुआ। बहुत ही ईजी क्वेश्चन हो जाता है खिलाफत आंदोलन के बारे में। बताइए भाई किसने शुरू किया था खिलाफत आंदोलन? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option number A B C D. तो 1930 में स्टार्ट हुआ था दोस्तों खिलाफत आंदोलन, तुर्कियों ने स्टार्ट किया था, ठीक है। तुर्की जब उस टाइम पे शासक के समर्थन में हुआ था, ठीक है, 1930 में स्टार्टिंग हुई थी इसकी, याद कर लेना दोस्तों अच्छे तरीके से। तुर्कियों ने ही दोस्तों भारत में क्या किया था? पोलो खेल की शुरुआत की थी भाई। पोलो जो आपके खेल होते हैं ना, उसकी शुरुआत भारत में किन्होंने की थी? तुर्कियों ने। बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है ये। और दोस्तों पोलो खेलते वक्त, ये ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, पोलो खेलते वक्त किस शासक की हत्या मतलब मृत्यु हो गई थी दोस्तों पोलो खेलते वक्त? गुलाम वंश के संस्थापक हैं दोस्तों वो, मैं ये आपको आइडिया दे देता हूँ, गुलाम वंश के संस्थापक हैं वो, गुलाम वंश के संस्थापक अब तो बता ही दोगे ना दोस्तों कौन दोस्तों, कौन हो जाएंगे? कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है भाई, कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएंगे आपके।
किसके दोस्तों? पोलो खेलते वक्त इनकी मृत्यु हो गई थी। पोलो खेल की शुरुआत भारत में तुर्कियों ने की थी दोस्तों। अब आप हमें बताइए कि तंबाकू की खेती जो होती है, क्या दोस्तों तंबाकू की खेती का प्रचलन भारत में किन्होंने किया? तंबाकू की खेती का प्रचलन भारत में किन्होंने किया था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए जल्दी से जल्दी, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ मैं। चलिए दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A is the right answer of this question. आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर है, जवाब देने की कोशिश कीजिए दोस्तों। श्रमिक विवाद अधिनियम बनाया गया था क्या दोस्तों? When was the labour dispute, क्या है दोस्तों, डिस्प्यूट्स एक्ट मेड। श्रमिक विवाद अधिनियम कब बनाया गया था? 1920, 26, 28, 29। बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर है भाई, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में ही हुआ था आपका, ठीक है। क्या? श्रमिक विवाद, ठीक है, श्रमिक विवाद अधिनियम बनाया गया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में ही, समझ में आया। और उन्नीस सौ उनतीस का मैंने बताया आपको लाहौर अधिवेशन, बारदोली सत्याग्रह, सारी कुछ, पूर्ण स्वराज की मांग, कई सारे फैक्ट बता दिए थे मैंने, तो उन सभी को एक ही बार लिख लेना, ठीक है। आगे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, इसका आपका राइट आंसर हो गया, ठीक है। उन्नीस कौन सा हो गया दोस्तों इसका राइट आंसर? उन्नीस सौ उनतीस, ऑप्शन नंबर डी लिख देता हूँ ताकि आपको pdf में पता चल जाए कि क्या है। तो अली मुसालियार ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अगर कल किसी ने ध्यान से क्लास ली होगी ना तो उसे पता होगा भाई कि which rebellion was lead by Ali Musliyar, ठीक है। बताइए दोस्तों, रंपा विद्रोह, खोंड विद्रोह, संथाल विद्रोह, मोपला विद्रोह, ये तीन तो मैंने कल आपको बता ही दिए थे पिछली वाली क्लास में, ठीक है। सभी प्रीवियस ईयर देखते चलना दोस्तों, साथ में जो नया बन रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ठीक है। रेगुलर क्लासेस चलती है आपकी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन बताना दोस्तों आप मुझे जल्दी से जल्दी। दोस्तों मैं इसका आप जवाब दीजिए, मैं बताता रहूंगा तब तक। संथाल विद्रोह दोस्तों कहाँ पर हुआ था? बंगाल में हुआ था भाई, संथाल विद्रोह बंगाल में हुआ था, बंगाल में, ठीक है। जो रंपा विद्रोह है दोस्तों ये कब स्टार्ट हुआ था? ये हुआ था आपका सत्रह सौ एटीन सेवेंटी नाइन में, ठीक है। मोपला विद्रोह दोस्तों ये कब स्टार्ट हुआ था? मोपला का लिख लेना आप उन्नीस सौ सोलह में। ये कहाँ पर हुआ था दोस्तों? मालाबार तट पर हुआ था, कल बताया था मैंने आपको, मालाबार तट पर हुआ था, ठीक है। अब बताइए दोस्तों अली मुसलियार ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो याद रख लेना दोस्तों, मोपला विद्रोह की चिंगारी मैंने जब बताई थी आपको उन्नीस सौ सोलह में, तो उसके नीचे लिखा था मैंने, इनकी चिंगारी जो की थी उन्होंने की थी अली मुसलियार या अली साहब ने, ठीक है, अली मुसलियार, ठीक है, यही लिख लेना आप, अली मुसालियार, बताया था ना दोस्तों, या जिन्होंने कल मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास ली होगी उसमें पता चल जाएगा आपको, ठीक है। तो तैयार है ना दोस्तों, दो पंद्रह पे मॉडर्न हिस्ट्री की आपकी दोबारा क्लास होगी। कल ज़्यादा खास रिस्पॉन्स नहीं रहा, बट जिन्होंने क्लास ली होगी ना दोस्तों सभी ने कहा है कि सर मज़ा आ गया क्लास में, ठीक है। तो उन्नीस सौ सोलह में अली मुसालियार ने की थी दोस्तों मोपला विद्रोह की शुरुआत। और दोस्तों भील विद्रोह भी होता है, भील विद्रोह हुआ था राजस्थान में, ठीक है। कहाँ? राजस्थान में हुआ था भाई भील विद्रोह। इसकी डेट भी लिख लेना दोस्तों, अट्ठारह सौ चालीस में हुआ था, ठीक है।
चाहे मुझे दोबारा बताने चाहे तिबारा बताना पड़े, बताऊंगा ज़रूर, आपके दिमाग में बैठाना है। खिला खलीफा पद की समाप्ति तुर्की में कब संपन्न की गई थी दोस्तों? क्या when was the end of the post of Khalifa completely in Turkey? दोस्तों खलीफा पद की समाप्ति जो थी ना वो तुर्की में कब संपन्न हो गई थी, कब की गई थी? चौबीस, तीस, उन्नीस, बीस, बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उन्नीस सौ चौबीस में, ठीक है। उन्नीस सौ चौबीस में दोस्तों खलीफा पद की समाप्ति हो गई थी, ठीक है, कहाँ पर? तुर्कियों में। आगे समझ में उन्नीस सौ तीस का मैंने आपको बताया डिटेल में, उन्नीस सौ उन्नीस का भी मैंने आपको बताया, उन्नीस सौ बीस का भी मैंने आपको बताया, बताने की जरूरत है नहीं बार बार, ठीक है, सभी ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर बताइए दोस्तों जल्दी से, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? कल मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया था, who founded the Communist Party of India. ये आपके लिए क्वेश्चन हो जाता है दोस्तों आज की सीरीज का, इसका जवाब आप देंगे मुझे। हालांकि कल मैंने बहुत अच्छे तरीके से बताया था कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में दोस्तों, किसने की, कब हुई थी उन्नीस सौ बीस में, यह मैं आपको बता देता हूँ, और इसका राइट आंसर आप मुझे दीजिएगा। M N Roy, P N Roy, P C Roy, A K Sen. तो मेरे हिसाब से तो दोस्तों हिस्ट्री के एक ही बचते हैं इसमें, हिस्ट्री के तो एक ही है ना रिलेटेड, एम एन रॉय, इनका ही नाम आपने सुना है। पी एन रॉय कहाँ है, पी सी रॉय कहाँ है दोस्तों, ए के सेन कौन है दोस्तों, इनका नहीं पता। एम एन रॉय हो जाएंगे इसका राइट आंसर, ठीक है, एम एन रॉय ही हो जाएंगे, option number A is the right answer of this question, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी स्क्रीन पर है, जवाब दीजिए दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका से गांधी जी किस वर्ष भारत आए थे? भाई अच्छा भी है और इजी भी है। In which year did Gandhi returns to the India from South Africa? क्या दोस्तों कब आए थे? ये आपके आए थे उन्नीस सौ पंद्रह में, नौ जनवरी को आए थे दोस्तों। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अब मुझे आप एक क्वेश्चन और बताना, प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार इक्कीस में दोस्तों, ये प्रवासी भारतीय दिवस दो हज़ार इक्कीस में जो मनाया गया, तो इसमें आपके चीफ गेस्ट कौन थे? भाई कम करंट के तो आप वो हो ना, मतलब ज्ञाता, ठीक है, करंट का तो सभी को ध्यान रखना पड़ेगा, तभी आपका एग्जाम क्लियर हो पाएगा दोस्तों, करंट पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो चीफ गेस्ट कौन थे दोस्तों दो हज़ार इक्कीस में प्रवासी भारतीय दिवस के, सभी बताइए मुझे, बताइए सभी मुझे दोस्तों। एक बता दूं दोस्तों, विदेशी थे, ठीक है, कहीं पीएम है ये, विदेश में पीएम है ये, आप मुझे बताना आप जल्दी से, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर है। क्या है दोस्तों, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? दोस्तों जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे इजी लेवल के पूछ रहा हूँ, सभी को पता होना जरूरी है, ठीक है। तो क्या है दोस्तों, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? In which round table conference did Gandhi ji participate? कौन सी में क्या था दोस्तों, प्रथम में, द्वितीय में, तृतीय में, चतुर्थ में। तीन तो गोलमेज सम्मेलन हुए थे दोस्तों, चौथा तो कटे गया आपका, भाई तीन ही तो हुए थे। कब हुए थे? तीस, इकतीस, बत्तीस।
ठीक है, तीन हुए थे हमारे भाई। और ये हमारा गोलमेज सम्मेलन क्या हो जाता है दोस्तों, फॉर एग्जाम्पल के मान लेना राउंडेड टेबल, ये हमारी गोलमेज सम्मेलन है और इसमें सभी साथी बैठे हैं ऐसे टेबल पे, ठीक है। तो ये हो जाती है गोलमेज सम्मेलन। समझ में आ गया दोस्तों। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने भाग लिया था, ठीक है, द्वितीय में लिया था दोस्तों। अब एक क्वेश्चन और हो जाता है दोस्तों, तीनों गोलमेज सम्मेलन में, मतलब तीनों गोलमेज सम्मेलन में थर्ड हो सेकंड हो फर्स्ट हो ऐसे नहीं लिखते, तीनों लिखते हैं हिंदी में, या ऑल गोलमेज सम्मेलन लिखते हैं दोस्तों, तीनों ही लिख लेते हैं, ऑल क्या पता चलेगा। तीनों गोलमेज सम्मेलन में, तीनों गोलमेज कॉन्फ्रेंस लिख लेते हैं, कौन, तीनों गोलमेज सम्मेलन में कौन शामिल थे दोस्तों, ये अच्छा क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस जी, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस जी तीनों गोलमेज सम्मेलन में शामिल थे दोस्तों, सुभाष चंद्र बोस जी, ठीक है स्टूडेंट्स। संविधान के निर्माता, क्या दोस्तों संविधान के निर्माता कहा जाता है सुभाष चंद्र बोस जी को, तो अच्छे से याद रखना दोस्तों, तीनों गोलमेज सम्मेलन में थे और गांधी जी द्वितीय वाले में थे, सेकंड वाले में गांधी जी थे। और दोस्तों सेकंड वाले में ही कौन थी दोस्तों, सरोजनी नायडू भी सेकंड वाले में ही थी भाई, जहाँ गांधी वहाँ सरोजनी नायडू। क्या दोस्तों, जहाँ गांधी वहाँ सरोजनी नायडू, आप समझ सकते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। सरोजनी नायडू जी, सरोजनी नायडू जी थी, ठीक है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में ही। आपको याद होगा 1924 में गांधी जी ने गोलमेज मतलब कांग्रेस अधिवेशन किया था, 1925 में इनके साथ किसने किया था दोस्तों, सरोजनी नायडू जी ने। जहाँ मिलेंगी संग मिलेंगी, ठीक है, तो ध्यान रख लेना अच्छे से, ऐसी कोई बात नहीं है, मजाक कर रहा हूँ मैं। तो तीनों गोलमेज सम्मेलन में सुभाष चंद्र बोस जी थे दोस्तों, द्वितीय में आपके सरोजनी नायडू और गांधी जी भी थे, ठीक है। तीन हुए थे दोस्तों, तीस इकतीस बत्तीस, याद रख लेना ट्रिक्स है, G one G two G three या G zero G one G two, ऐसे याद रखना। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर चौदह है, साइमन आयोग किस वर्ष भारत आया? क्या है दोस्तों, in which year did the Simon Commission come to India? कब आया था दोस्तों? मैंने आपको अभी जो महाभारत सुनाई थी ना, तो उसमें बताया था मैंने आपको, 1927 में तो साइमन कमीशन तैयार हो गया था भारत आने के लिए। और भारत कब आ गया था दोस्तों? 1928 में भारत आ चुका था, 1928 में भारत आया। कौन दोस्तों? Simon commission. और साइमन कमीशन का ही, साइमन आयोग का ही विरोध करते वक्त किसकी मृत्यु हो गई थी दोस्तों? विरोध में लाला लाजपत राय की, लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी, ठीक है, लाला लाजपत राय। आगे समझ में दोस्तों क्या है, किनकी मृत्यु हो गई थी? लाठी बरसा दी थी ना उन्होंने। तो दोस्तों देख लेना, एक मूवी भी है भगत सिंह करके, तो उस मूवी में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा हिस्ट्री, ठीक है। लाला लाजपत राय ने, लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी उस वक्त पर, शहीद हो गए थे ये, इनके ऊपर लाठियां बरसा दी गई थी, ये विरोध में खड़े थे दोस्तों साइमन कमीशन के, ठीक है। समझ में आया दोस्तों? लाला लाजपत राय की बुक का नाम मैंने कल बहुत अच्छे तरीके से बताया था, द अनहैप्पी इंडिया। क्या दोस्तों? The unhappy India.
तो ये भी मैंने कल आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया। आगे समझ में दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, साइमन कमीशन। हाँ, option number D is the right answer of this question. Option number D होगा भाई, 1928 में भारत आया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 आपकी स्क्रीन पर है, बताइए जल्दी से मुझे क्या होगा दोस्तों। कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? ये तो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही हो गया, कल भी पूछा गया था, 1934 में राइट आंसर था इसका। ठीक है, उस टाइम पे मुंबई लिख रहा था शायद, तो आज हो गया ये तो इजी क्वेश्चन हो गया, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस सौ उनतीस में मतलब बताई दिया, 1930 में मैंने आपको बताई दिया, 1931 में क्या हुआ था ये भी मैंने आपको बताई दिया। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। 1931 में कराची अधिवेशन हुआ था भाई, लिख लेना 1931 कराची अधिवेशन। इसकी अध्यक्षता किसने की थी दोस्तों? हमारे पटेल साहब ने, पटेल जी ने इसकी अध्यक्षता की थी दोस्तों। किसकी? कराची अधिवेशन 1931 में हुआ था। आगे चलते हैं दोस्तों, गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी है? अच्छा क्वेश्चन हो जाता है <clears throat> कि who gave Gandhi ji the title of Mahatma. Mahatma Gandhi ji को गांधी जी की उपाधि किसने दी थी? महात्मा की उपाधि किसने दी थी दोस्तों? तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर रविंद्रनाथ टैगोर या ठाकुर, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दी थी भाई। Option number C is the right answer of this question. ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। और महात्मा गांधी जी के गुरु थे दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले गुरु, महात्मा जी के गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, एनी बेसेंट की बात करूँ दोस्तों मैं, एनी बेसेंट सभी के बारे में बात करेंगे जो ऑप्शन में होगा। एनी बेसेंट इन्हें कहते हैं दोस्तों कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष। ठीक है, फर्स्ट महिला, first women head of Congress. ठीक है, कांग्रेस की फर्स्ट महिला अध्यक्ष तो हो जाएगा एनी बेसेंट, फर्स्ट महिला हेड। यदि बात करें दोस्तों भारत के लेवल पर, भारत की पहली महिला कांग्रेस अध्यक्ष, भारत की फर्स्ट वुमेन कांग्रेस हेड, तो ये आपका हो जाएगा सरोजनी नायडू। कौन दोस्तों? सरोजनी नायडू, भारत की पहली महिला राज्यपाल भी हैं सरोजनी नायडू। और कल मैंने आपसे पूछा था कि भारत के पहले सीएम कौन है दोस्तों, तो सब बोल रहे थे कि सर उत्तर प्रदेश के सीएम भी हैं दोस्तों, उन्हें ही भारत का बोला जाता है, क्योंकि सरोजनी नायडू भी उत्तर प्रदेश की ही राज्यपाल रही थी। ठीक है, और उत्तर प्रदेश की सीएम थी दोस्तों सुचेता कृपलानी, वही भारत की पहली महिला सीएम थी। तो राइट आंसर होगा दोस्तों। एक क्वेश्चन और आप लिख लेना इसी में ही, इसे कट कर देते हैं दोस्तों। क्या अबुल कलाम आज़ाद, ये दोस्तों भारत के पहले शिक्षा मंत्री हैं। ठीक है, सबसे पहले याद रखना, फर्स्ट शिक्षा मंत्री, क्या दोस्तों, फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर। एक तो ये होगा दोस्तों। इनकी पुस्तक है दोस्तों, बहुत ही मोस्ट लीडिंग पुस्तक है, बहुत ही फेमस बुक है, एग्जाम में हर बार पूछी जाती है, काफ़ी एग्जाम में पूछी जा चुकी है हजारों बार, इंडिया विंस फ्रीडम।
इंडिया विंस फ्रीडम इनकी ही बुक है, ठीक है। किनकी दोस्तों? अबुल कलाम आज़ाद। अब्दुल नहीं है दोस्तों, याद रखना, अबुल कलाम आज़ाद है, ठीक है। अब्दुल कलाम आज़ाद भी अलग है, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया वो अलग है, ये अबुल कलाम आज़ाद है, ठीक है, याद रखना दोस्तों। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लिए हैं हमने इसमें, आई थिंक दो तीन कम भी हैं आपके 25 में से। सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा किसने की थी? क्या दोस्तों, who announced the communal decision? क्या दोस्तों सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा किसने की थी? राइट आंसर दीजिए दोस्तों। लॉर्ड जॉर्ज ने, विंस्टन चर्चिल ने, मैकडोनाल्ड ने, इटली ने। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option number C is the right answer of this question, McDonald, ठीक है। किसने की थी दोस्तों? मैकडोनाल्ड ने की थी भाई। क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सांप्रदायिक निर्णय की स्थाप घोषणा किसने की थी? मैकडोनाल्ड ने की थी। ये आपका एक अच्छा लेवल का क्वेश्चन हो जाएगा, इसे याद कर लेना दोस्तों, इसमें कोई ऐसी बात भी नहीं है कि मैं आपको डिटेल में बताऊं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर है, बताइए मुझे, तीन कठिया प्रणाली लागू हुआ? क्या दोस्तों तीन कठिया प्रणाली लागू हुई थी? द तीन कठिया सिस्टम वाज क्या है दोस्तों इम्प्लीमेंटेड? बताइए दोस्तों कब लागू हुई थी आपकी तीन कठिया प्रणाली, किनके लिए लागू हुई थी, किन पर लागू हुई थी? उद्योगपतियों के ऊपर, इंडस्ट्रियलिस्ट के ऊपर दोस्तों, ऑन the merchant merchants के ऊपर, वर्कर्स के ऊपर या फार्मर्स किसानों के ऊपर? बताइए जल्दी से भाई इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। को क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किसानों के ऊपर लागू हुई थी, ठीक है, किनके? फार्मर्स के ऊपर लागू हुई थी भाई। क्या दोस्तों तीन कठिया प्रणाली याद हो गया ना, तीन कठिया प्रणाली किनके ऊपर लागू हुई थी? किसानों के ऊपर। तो option number D is the right answer of this question. Question number 18 था ये। क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पर है, बताइए मुझे जल्दी से जवाब दीजिए। टाना भगत, क्या दोस्तों टाना भगत आंदोलन किन आदिवासियों में हुआ? क्या दोस्तों in which tribals did the Tana Bhagat movement take places? बताइए दोस्तों किनके, किन आदिवासियों के बीच में हुआ था टाना भगत आंदोलन? जल्दी बताइए भाई। संथालों के बीच में, कालों के बीच में, भीलों के बीच में, ओनरोवों के बीच में? बताइए सभी जल्दी से क्वेश्चन नंबर, बताइए दोस्तों जल्दी से क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर दीजिए मुझे, ठीक है। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का आपका क्या आंसर हो जाएगा? Option number D is the right answer of this question, ठीक है। उन रोवों के बीच में दोस्तों क्या हुआ था? टाना भगत आंदोलन की आदिवासियों में हुआ था, मतलब किनके? उन रोवों के बीच में टाना भगत आंदोलन की बात हो रही है दोस्तों, आदिवासी आंदोलन था ये। मैंने आपको इंडियन हिस्ट्री में भी कुछ आदिवासी आंदोलन लिखवाए थे दोस्तों। संथाल आंदोलन, संथाल था एक आपका, ठीक है। दूसरा क्या था उधर ही साइड आपका एक था मुंडा, भाई मुंडा विद्रोह भी मैंने कराया था आपको इंडियन हिस्ट्री की जो हमारी चल रही थी ना सीरीज 2.15 वाली, उसमें दोस्तों ये इसका मतलब इसमें बिरसा मुंडा ने इनकी शुरुआत की थी। कौन थे दोस्तों बिरसा मुंडा? <clears throat> बिरसा ये हैं आपके बिरसा मुंडा, इन्होंने शुरुआत की थी दोस्तों इसकी, आदिवासियों का देवता के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है, आदिवासियों के देवता के नाम से जाने जाते हैं बिरसा मुंडा जी, आदिवासियों के देवता। आया समझ में दोस्तों क्वेश्चन क्या है हमारा ये? तो क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। भील जन भील जनजाति दोस्तों राजस्थान में पाई जाती है, समझ में आया। आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पर है, ये लास्ट क्वेश्चन हो जाएगा आई थिंक मेरे हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 20 ही रखे थे हमने क्योंकि आज टाइम नहीं है हमारे पास। भारतीय संविधानता समिति की स्थापना कहाँ की गई थी दोस्तों? क्या है दोस्तों, where was the Indian independent Indian independence committee established? बताइए दोस्तों, भारतीय संविधानता समिति की स्थापना कहाँ की गई थी? काबुल में, पेशावर में, जर्मनी में, कनाडा में, कहाँ की गई थी? ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 20 है ये आपका, ठीक है। बताइए दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है आज की सीरीज का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जर्मनी में, ठीक है, जर्मनी में की गई थी भाई। क्या दोस्तों, भारतीय संविधानता समिति की बात हो रही है, भारतीय संविधानता समिति की स्थापना जर्मनी में की गई थी, ठीक है। कुछ महत्वपूर्ण दोस्तों समिति आप लिख लीजिए यहाँ पे, इंपॉर्टेंट कमेटी, ठीक है, इंपॉर्टेंट कमेटी आप साइड में लिख लीजिए, मैं आपको लिखा रहा हूँ कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहली आपकी हो जाती है दोस्तों कस्तूरी रंगन, ठीक है। दूसरी एक और है आपकी विजय केलकर समिति, विजय केलकर समिति, ठीक है। थर्ड आपकी हो जाएगी दोस्तों ये है आपकी शिवरमन समिति। सारे लिखे ना दोस्तों, सारे ही इंपॉर्टेंट है। फोर्थ आपकी हो जाएगी दोस्तों एक और है सरदार स्वर्ण सिंह समिति। कौन सी है दोस्तों? सरदार स्वर्ण सिंह समिति। तो सभी के बारे में बताऊंगा दोस्तों। पहली आप लिख लेना ये जो है हमारी ये एजुकेशन जो नई शिक्षा नीति आई है ना, एजुकेशन जो नई पॉलिसी आई है कब दोस्तों 2020 में, तो ये उससे रिलेटेड है कस्तूरी रंगन। विजय केलकर समिति आपकी जीएसटी से संबंधित है दोस्तों, जीएसटी से, ठीक है। थर्ड जो है आपकी शिवरमन समिति दोस्तों, इसमें क्या हुआ था, ये आपकी नाबार्ड की स्थापना हुई थी, ठीक है भाई। नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर हुई? शिवरमन समिति की सिफारिश पर, ठीक है। आप मुझे बता दीजिए दोस्तों नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है, आप मुझे बताना नाबार्ड का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है, ये आपके लिए होगा दोस्तों। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर क्या हुआ था, ये आपका मौलिक कर्तव्य संविधान में जोड़े गए थे, ठीक है, मौलिक कर्तव्य, संविधान में जोड़े गए थे। समझ में आया दोस्तों? सरदार स्वर्ण सिंह समिति। तो चार मोस्ट इंपॉर्टेंट लगी थी, मैंने आपको चारों करा दी दोस्तों समिति। और हेडक्वार्टर बता देना दोस्तों नाबार्ड का, इसका कमेंट में बताना मुझे, ठीक है? कमेंट में बताना, वैसे लाइव चैट में नहीं, कमेंट में भी बता देना एक बार, ठीक है? उनका मैं रिप्लाई कर दूंगा जिनका सही होगा। समझ में आ गया दोस्तों? तो ये था आपकी आज की सीरीज दोस्तों, कैसी लगी एक बार ज़रूर बताना कमेंट में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ट्वेंटी के कंप्लीट होने वाले हैं, थोड़ी सी ही कमी है दोस्तों, आप थोड़ा सा जल्दी से सपोर्ट कीजिए और ट्वेंटी के फैमिली कंप्लीट करिए, ठीक है? तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, ठीक है? और घर वालों का ख्याल रखिए दोस्तों, और अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से करते रहिए।